अगर आप मेरे चानल पर नहीं है तो मेरे चानल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती है तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं यह मैंने दो पैकेट मैरी बिस्किट्स ले लिए हैं इन हम तोर के ग्राइंडर में डाल देंगे और इसका फाइन पाउडर रेडी कर लेंगे यह देखिए बिस्किट्स का फाइन पाउडर रेडी हो गया है अब हम इसमें 200 ml कंटेंस मिल्क एड़ कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे हम हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका डोर रेडी कर लेंगे इसमें हम दो चमच दूद आड़ कर देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे मैंने इसका डो रेडी कर दिया है अब हम इसे दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे एक पार्ट में हम हर्षित का कोको बाउडर डाल देंगे एक चमस थोड़े से इसमें कट हुए ड्राइफ रूट सेट कर देंगे इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें हम एक चमज दूद आड़ कर देंगे और इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे बर्फी बनाने के लिए हमारे दोनों डोर रेडी हो गए हैं अब हम एक सेल्वर फॉाइल पेपर ले लेंगे इसे हम घीर से ग्रीस कर लेंगे और चॉकलेट वाला पॉर्शन ले लेंगे इसे हम हाथ से इसी तरह से शेप दे देंगे जिस शेप में भी आप काटना चाहते हैं उसी तरह की शेप दे सकते हैं आप इसे इसी तरह से हम दूसरा भी फॉइल पेपर ग्रीस कर लेंगे घी से और इस पर दूसरा पाट डप लेंगे और इसे हाथ से चारो तोरा से फैला लेंगे अब इस शीट के उपर हम चॉकलेट वाला पोर्शन रख देंगे कि अथे झाया है यह दूस्वार प्रीडेट। जूसरा प्रॉब जूसरा प्रीड़ के अशरा कि अपर देंगे सीटाट। अब इसे हम फ्रिज में एक गंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे इसे रुखे हुए एक गंटा हो गया है यह देखी एक दम से सेट हो गी है इसके उपर हम चांदी का वर्क लगा देंगे यह चोक्लिट बर्फी बनकर एकदम तयार है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक शेर और सब्सक्राइब करें थेंक यू वर वाचिंग